गुड मॉर्निंग छात्रों। Deepak Singh R H A आपका व्यवसायिक शिक्षक। और समायोजी कैपेसिटर्स हम लोग पढ़ रहे हैं पेपर थ्री में, चूँकि कक्षा बारह के लिए, कक्षा बारह के छात्रों का पेपर यही है तो बार बार कहना उचित नहीं। पिछले वीडियो में आपने सुना ही होगा, आप उसको सुन लीजिए। तो आज हम देखते हैं समायोजी एडजस्टेबल कैपेसिटर कैसे एडजस्ट करना। तो उस कैपेसिटर को जैसे आपको एडजस्ट करना है तीन फैरेड या दो फैरेड, चार फैरेड, तो इस तरह के जो कैपेसिटर्स होते हैं वो एडजस्टेबल कैपेसिटर कहलाते हैं। इसमें दो प्रकार के मुख्य होते हैं, एक ट्रिमर और एक पैडर टाइप। जैसा आप ये पैडर टाइप देख रहे हैं, ट्रिमर टाइप होता है। इसमें ये ट्रिमर टाइप में भी जो है समांतर कप टाइप कैपेसिटर होते हैं और कई तरह के विभिन्न प्रकार के उनकी आंतरिक संरचना होती है और cup type, wire pin type, disc type. तो आपसे पूछा जा सकता है समायोजी कैपेसिटर्स को बताएँ और जो है इनका कितने प्रकार के होते हैं और इनका जो है कहाँ कैसे यूज़ होता है। जैसे कि आप कुछ कैपेसिटर्स को आप देख लें, जैसे कि डिस्क टाइप कैपेसिटर है तो इसकी रेटिंग तीन पिको फैरेड से तीस पिको फैरेड। और कम्युनिकेशन उपकरणों में जो मोबाइल वगैरह आपके हैं जैसे टीवी वगैरह, तो उसमें इसका डिस्क टाइप कैपेसिटर का प्रयोग किया जाता है। और दूसरा इसी तरह से अगर आप देखें तो पैडर कैपेसिटर, तो इसका को भी परिवर्तनीय, मतलब इसको अंदर भी इस तरह का देखिए बाह्य संरचना होती है। तो ये पैडर यहाँ पर है, तो इसको आप इस तरह से घुमा घुमा के इसकी धारिता का मान आप जो है चेंज कर सकते हैं। तो इसका चित्र भी आप बना सकते हैं इस ये वाला। और पैडर कैपेसिटर, इसको मैं पेज में भी दूंगा आपको। इसका भी उपयोग वही कम्युनिकेशन और ट्यूनिंग के लिए किया जाता है। और बहुप्लेट के भी डाइलेक्ट्रिक या गैंग कैपेसिटर के, ये रेडियो में आपके प्रयोग होता है फ्रीक्वेंसी पकड़ाने के लिए, जैसे बीबीसी, ब्रिटिश ब्रॉडकास्ट कॉरपोरेशन या वाराणसी या लखनऊ, तो वहाँ पे जो रेडियो में आपका कैपेसिटर लगा रहता है तो उसे गैंग कैपेसिटर कहते हैं, क्योंकि इसके अंदर कई तरह के जो है वेरिएबल होता है। इसका चित्र भी आप देखें तो ये चित्र आप देखेंगे तो ये देखिए बहुप्लेटीय परिवर्तन, मतलब इसके अंदर ये चित्र है आपका। तो ये इसको आप इसको घुमाते जाएंगे तो हर स्टेशन जैसे कि रेडियो में आपका पकड़ता है, तो इसमें इसका प्रयोग किया जाता है। गैंग कैपेसिटर इसको कहते हैं। और इसमें जो इसकी रेटिंग भी वही पाँच पिको फैरेड से छः सौ पिको फैरेड तक होती है। और वोल्टेज अक्सर पूछता है तो 500 वोल्ट डीसी तक ये काम कर सकता है, डीसी। और इसका उपयोग वही रेडियो ट्रांजिस्टर रिसीवर में इसका प्रयोग होता है। कैपेसिटर से जो है अक्सर पूछता है कि इसके कैपेसिटर के लॉस क्या हैं तो लॉस में आप आराम से रेजिस्टेंस का प्रतिरोध का लॉस होता है, लीकेज लॉस होता है थोड़ा थोड़ा उसमें से कुछ नेगेटिव निकल भी जाते हैं। और डाइलेक्ट्रिक जो उसके बीच में आप लगाए रहते हैं पेपर या और भी चीज़ें तो उसका भी इससे भी क्षति होती है। और कैपेसिटर के चुनाव में ध्यान देने योग्य तथ्य क्या हैं तो सबसे पहली चीज़ है कि आपको वोल्टेज का ध्यान रखना चाहिए कि कैपेसिटर की वोल्टेज जो है 10-20 परसेंट जो उसका वो है ऊपर नीचे होने वाला वेरिएबल, वो ना उससे ज़्यादा ना हो। वोल्टेज देखें, फिर उसका कैपेसिटेंस देखें कि उसका मान सही हो और उसकी किस्म देखें, और वो फ़िल्टर सर्किट के लिए ले रहे हैं तो पचास हर्ट्ज़ के पेपर इलेक्ट्रोलाइटिक लेंगे आप, और एएफ के लिए ले रहे हैं तो बीस किलो हर्ट्ज़ तक के लिए पेपर माइका लेंगे, आरएफ के लिए ले रहे हैं तो बीस किलो हर्ट्ज़ के लिए माइका सेरेमिक, जो सेरेमिक आप जान ही रहे हैं पत्थर का नाम है, ये भी मतलब इंसुलेटर है, इसके अंदर धारा नहीं प्रवाहित होती। और जैसी सर्किट की आवश्यकता है और अंत में मूल्य जो है कम से कम हो तो ज़्यादा अच्छा है। तो ये चुनने की योग्य है। और इसका ताप से संबंध क्या होता है तो सी इक्वल टू अगर आपका पॉजिटिव ताप गुणांक वाला कैपेसिटर है तो वो उसके समानुपाती होगा, और निगेटिव ताप गुणांक वाला कैपेसिटर है तो वह जो है उसका उल्टा होगा, C equal to one upon T. और जब आपका शून्य ताप गुणांक वाले कैपेसिटर है तो इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता, इसलिए इस पर टी मतलब इसका कोई ताप पर प्रभाव नहीं पड़ता। और पेपर टू में मैंने आपको बताया भी था एक और चीज़, डाइलेक्ट्रिक जो है, तो उसमें भी आप देख लें, ये एक चित्र है डाइलेक्ट्रिक स्थिरांक जो है, डाइलेक्ट्रिक भरी जाती हैं, ये बीच में क्यू वन क्यू टू के बीच में ये डी दूरी होती है, इस पर निर्भर भी करता है, और इसके बीच में ये वोल्टेज रहता है। तो जो है इस पे एप्सिलॉन जो आपको हमने दिया आर, तो ऊपर Q one upon Q two, तो ये इसका होता है। आ, आप इसे पूछता है डाई इलेक्ट्रिक स्थिरांक किसे कहते हैं, तो Q two upon Q one is equal to epsilon, तो ये डाइलेक्ट्रिक स्थिरांक। अब आता है आपका वायु का हमेशा जानिएगा स्थिरांक एक होता है, और कागज़ का दो से दो दशमलव छः तक एक एक नंबर में पूछ सकता है। और जो आपका कैपेसिटर का श्रेणीक्रम मैंने पेपर टू में आपको बताया था, देखिए वही चीज़ फिर है आपका C one C two C three C four, चूँकि सबका वोल्टेज एक रहेगा इसलिए इसका फार्मूला भी जो निकल के आएगा, अगर ये चार कैपेसिटर जुड़े हैं सबका मान एक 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 फैरेड पिको फैरेड तो उसको सबको फैरेड में कर लीजिए या पिको फैरेड एक इकाई में कर लीजिए। एक इकाई में करके और इसका देखिए सूत्र आपका आपका एक बटा सी, वही प्रतिरोध में जो R equal to R one plus R two R three होता है प्रतिरोध में, उसी का ठीक उल्टा एक बटा सी बराबर एक बटा सी वन, एक बटा सी टू, एक बटा सी टी, ये सूत्र इस पर आप रख के C equal to Q upon V होता ही है। तो इस तरह से आप समानांतर का सूत्र, सॉरी श्रेणी क्रम का सूत्र ये आप दे सकते हैं। दूसरा आपसे इसमें पूछता है समांतर क्रम में प्रतिरोध सॉरी कैपेसिटर कैसे जोड़ेंगे, तो जैसे प्रतिरोध जोड़ते थे वैसे इसको भी जोड़ेंगे। इसमें भी धारा देखिए अलग अलग हर कैपेसिटर में जाएगी, तो इसका मतलब कि ये कैपेसिटर समांतर है। जब धारा अलग अलग जाए हर कैपेसिटर में या रेजिस्टेंस में तो वो समानांतर कहलाते हैं। तो इसमें भी इसका भी सूत्र भी वही हो जाएगा, मतलब रेजिस्टेंस वाले का ठीक उल्टा C equal to C one plus C two plus C three C four. आपसे पूछ सकता है कि दो कैपेसिटर समानांतर में जुड़े हैं, इनके मान इतने हैं, तो तुल्य सी बताइए, मतलब तुल्य धारिता, तो दोनों को जोड़ दीजिए। बस ये देखिएगा कि pico farad, micro farad, kilo farad क्या है, तो उनको एक इकाई में कर लीजिएगा। और उसके बाद इसके अंदर और भी इम्पोर्टेंट्स जो आपके हैं तो वो कुछ तो क्लास में भी आएंगे, हम लोग मिलेंगे। और कैपेसिटर की वैल्यू ज्ञात करने के लिए तो उसमें आप जब किसी सेरेमिक कैपेसिटर पर केवल दो, एक या दो अंक लिखी होती है तो वह उस संख्या का कैपेसिटर का पिको फैरेड वैल्यू हो जाता है। और अगर तीन संख्या लिखी रहती है तो तीसरा अंक शून्य है, वो जो उसकी कैपेसिटर की वैल्यू पिको फैरेड में होती है, उस संख्या की पिको फैरेड में हो जाती है अगर तीसरा अंक आ गया तो। तो दो अंकों में अगर है तो वो आपका पिको फैरेड वैल्यू होती है। तो अब उदाहरण में देख लें, जैसे कि ये आठ लिखा है, छः दशमलव आठ है तो छः दशमलव आठ पिको फैरेड का होगा, पंद्रह लिखा है तो पंद्रह पिको फैरेड का होगा। अगर ये तीन लिखा है तो तीन सौ हो जाएगा, दो दो सौ बीस लिखा है तो तीसरा अंक जीरो है, दो सौ बीस पिको फैरेड का हो जाएगा। इस तरह से ये रहेगा। इसके बाद हम इसमें और अगर देखें तो आंकिक उदाहरण में भी अगर आप आ जाएं तो एक बहुत समय नियतांक को याद रखिएगा, T equal to C into R. तो सी कैपेसिटर है आपका, जैसे 20 माइक्रोफैरेड है तो 20 गुणे दस घाते माइनस छः फैरेड बना लिया आपने। और उसके बाद आर रेजिस्टेंस मेगा ओम है दशमलव पाँच में, किलो में एक हज़ार, मेगा में तीन और शून्य छः कर लीजिए। तो समय नियतांक आपसे पूछेगा तो T equal to C into R, ये समय नियतांक होता है। और इसमें देखिए सी और आर का मान रख देंगे तो ये भी एक आंकिक सवाल आपका लग सकता है। और इसके अंदर जो सवा क्वेश्चंस हैं वो बड़े आसान हैं। कैपेसिटर की परिभाषा दीजिए, संधारित कितने प्रकार के होते हैं, धारिता की परिभाषा दीजिए, समानांतर श्रेणी क्रम में तुल्य का सूत्र लिखिए और कैपेसिटर में कौन सी धारा बह सकती है ए सी डी सी इस मतलब डी सी बहती है। और स्थिर कैपेसिटर के नाम बताइए, जो स्थिर हैं आपके परिवर्तनीय कैपेसिटर के नाम बताइए, गैंग्स जो आपका रेडियो वाला यूज़ होता है, और ट्रिमर और पैडर कहाँ प्रयोग होते हैं। तो इस तरह के सवाल आपके आते हैं। और विस्तृत में अगर आप देख लीजिए तो वही ट्रिमर कितने प्रकार के होते हैं, कहाँ कहाँ प्रयोग किए जाते हैं, कैपेसिटर की परिभाषा दीजिए, इसका वर्गीकरण कर दीजिए, इस तरह से बड़े क्वेश्चंस आते हैं। तो छात्रों दस मिनट का वीडियो हुआ और ये कैपेसिटर आपका यहीं हमको लगता है ख़त्म भी हो रहा है और इसके पेज भी मैं आपको दे दे रहा हूँ। और नेक्स्ट आपका लाउड स्पीकर और एवं माइक्रोफोन आपका चैप्टर रहेगा इसी पेपर थ्री में। और बहुत ही आसान है क्योंकि कक्षा बारह के लिए ही है ये, तो आप इसको हाँ देखिए एक एक नंबर के भी आते हैं। उत्तर चुनिए, कैपेसिटेंस की यूनिट है फैरेड, उनके बीच में जो है माइक्रो फैरेड किसके तुल्य है, दस घाते माइनस छः, तो ये सब एक एक नंबर के सवाल हैं। तो मैं इसको पेज में भी दे रहा हूँ, आप अपने क्वेश्चन में कमेंट में पूछ सकते हैं, फ़ोन से भी पूछ सकते हैं, बहुत से रास्ते हैं आपके पास, आप थोड़ा सा इंटरेस्ट लें। कक्षा बारह के लड़के इस बार पेपर बहुत आसान है, अस्सी परसेंट आराम से आप लोगों को मिलना चाहिए। Many many thanks and best of luck.